पेशाब की तकलीफ मैंने अगर रुप रुप के पेशाब आती है उनको चूना मत दे रुप रुप के जिनको पेशाब आती है ग्रिबलिंग जिसको कहते हैं उनको चूना नहीं देना बाखी किसी को भी दे सकते अभी चूना और मैथी दो आउशदी की माहिती मैंने आपको दीशी समझ में आई अभी तीसरी एक माहिती और जैसे चूना है मैथी है ऐसे ही अतने स्वेंपाग घर में बहुत अच्छी ऑउशन है उसका नाम है दाल चीनी है बहुत ही अत्वर यह दाल चीनी इतनी अच्छी ऑउशन है कि आप इसके वारे में भी हरान हो जाएंगे सुनकर दाल चीनी का पाउडर और मद, दोनों मिलाकर अगर कोई भी ले सुबह एक चम्मश दालचीनी का पाउडर और एक चम्मश मद दोनों मिलाकर अगर कोई भी खाए तो ट्यूबर कुलोसिस माने टीबी अस्थमा ब्रॉंकियल अस्थमा और अस्थमा के फैमिली में होने वाली जितनी भी विमारिया है जो एलर्जी से जादा शुरू होती है ये सब को ठीक करने की ताकत दालचीनी में है दम भरता है, सास भरती है, दस कदम भी चल नहीं सकते, चले तो बैठना परता है इन सब की आउशनी दालचीनी खाने का तरीका दालचीनी का पाउडर बनाईए, मद में मिलाके खाईए और अगर आप जेन धरम का पालन करते हैं, तो मद नहीं खा सकते, तो गोर्मे मिलाके खाईए जितनी दालचीनी, उतना ही दोनों को गरम पानी में घोल लीए, पानी को की लिए दाल्चीन ह्त दाल्चीन काम आती है शरीर को कभी भूखी में लगती है एक्तम बारीक शरीर है जिन बच्चों का उनको भी दाल्चीनी कामाते हैं यह एक दाल्चीनी तेई सुरूगों को ठीक कर देते हैं कि बहुत अध्यूत है कि तो सब्चिनी बढ़ खाने की चीज़ा मसाले के रूप में उपयोग होती है गरम मसाले में दाल्चीनी के बिना चलता नहीं तो मसाले में तो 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 ग्ति ही है लेकिन अलग से आप उस्तों लोग करें तो वह बहुत ही अच्छी आउशाद है अगर मैथी खा रहे हैं तो इसकी जरूदत नहीं ये खा रहे हैं तो मैथी की जरूदत नहीं एक बार में एक और शबी खाईए जी बच्छों को मात्रा कम करिये आधा चंबच काफी होता है बच्छों को बड़े लोगों को एक चंबच अलर्जी के लिए बेस्ट मेडिसीन है दालची किसी भी तरह की अलर्जी आपको है शरीर में नियमित दालची नहीं खाईए मद में मिलाते मत नहीं खा सकते तो गोड़न मिलाते तीन से चार मेंने सब अलर्जी ठीक कर देते हैं सुबह के लिए खाले के लिए ऐसे बिटी के लिए खाले दाल चेंगे बहुत अखुत